तो मल्टीपल रिफ्लेक्शन में देखो बच्चों, क्वेश्चन से देखेंगे पहले तो, ठीक है। मल्टीपल रिफ्लेक्शन, इसका कोई हिंदी की जरूरत नहीं है कोई, मतलब एक से ज्यादा रिफ्लेक्शन हो रहे हैं, ठीक है। बहुपरावर्तन, कोई टेक्निकल वर्ड नहीं है, ऐसे मैं अपनी तरफ से बोल रहा हूं। तो क्वेश्चन ही है, क्वेश्चन देखो जरा क्या है। ये हमने एक मिरर लिया, ठीक है, एक मिरर हमने ये लिया, इसका फोकल लेंथ है 30 सेंटीमीटर और इसका फोकल लेंथ है 60 सेंटीमीटर। यहां पर हम क्या कहेंगे, ये ऑब्जेक्ट रे होगी मेरी, ऑब्जेक्ट यहां से है 40 सेंटीमीटर दूर, टोटल दोनों के बीच में 150 सेंटीमीटर। सर ये डायग्राम आपने स्केलिंग ठीक नहीं बनाई, ये 40 है तो ये तो 20-30 लग रहा है, मतलब डेढ़, ये बाकी नब, ये 110 रह गया, ठीक है, स्केलिंग कोई ठीक नहीं है। तो तुम्हें पहला रिफ्लेक्शन लेना इससे, इसको मैंने एम वन बोल दिया, ठीक है। देखो रेज तो वैसे दोनों डायरेक्शन में जाएगी, ऐसे भी जाएगी ऐसे भी जाएगी, या तो मैं ऐसे करके यहाँ पे कोई एक, एक ब्लॉकर लगा दूं, मतलब जो रेज को ब्लॉक कर दे बेसिकली, ठीक है, ऐसे करके, आ, ऐसे मैंने यहाँ पे कुछ ऐसा लगा दिया कि रेज सीधी यहाँ से यहाँ जा ही ना पाए। तो अगर रेज को यहाँ पे जाना है तो टकरा करके जाना पड़ेगा, ऐसे टकरा करके, ठीक है। या फिर मैं सीधा बोल दूं कि भाई पहला रिफ्लेक्शन यहाँ से ले लेना, ठीक है। तो पहला रिफ्लेक्शन यहाँ से, यानी पहली इमेज यहाँ से, दूसरी इमेज यहाँ से बनेगी। तो पूछा तुमसे आ, कि जो दूसरी इमेज है या M2 से जो पहली इमेज है, M2 से M2 में जो इमेज बनेगी, M2 से पहली इमेज M2 जो भी बोलना चाहो बोल सकते हो, तो अपने में बोल सकते हैं। चलो, आ, मतलब find everything about final image, find everything about final image, ठीक है, कि कहां बनेगी, है ना, फाइनल इमेज यानी कि M2 से पहली, ठीक है। तो फर्स्ट फ्रॉम M2, ठीक है, ऐसे तो बनती रहेंगी इनकी, अगर मैं इसको बड़ा कर दूंगा तो बनती रहेंगी। तो पहली इससे, फिर दूसरी इससे, तो इससे जो है इसको मैंने M1 बोल दिया, इसको मैंने M2 बोल दिया। तो इससे जो पहली इमेज है उसके बारे में बताना कि कहाँ बनेगी, किस साइज की बनेगी, क्या बनेगी, सब कुछ बनाना है, ठीक है। तो तुम, तुम जो है इसको छोड़ो, पहले सिर्फ इसको निकाल दो कि इसका जो इमेज है, यानी ऑब्जेक्ट यहाँ पर है, इसका इमेज कहाँ बनेगा, कितने साइज का बनेगा, और ये दे रखा है हमें एच ओ का वैल्यू में दे रखा है लेट से 2 मिलीमीटर, ठीक है। तो तुम ये निकाल दो कि इसका इमेज कहाँ बनेगा, कितने साइज का बनेगा और क्या उसका वो रहेगा, हाइट रहेगा, ठीक है। तो तुम इससे कर दो, इससे मैं अपने आप कर दूं सेकंड वाले से, ठीक है। तो पहला रिफ्लेक्शन तुम करो जरा, क्या आंसर आएगा। सर एम टू का फोकस बनेगा रियल एंड इन्वर्टेड बनेगा, ठीक है, वो चेक करेंगे कितना बनेगा। तो सारे सारे बच्चे ट्राई करो जरा, पहले इससे रिफ्लेक्शन से क्या आंसर आएगा, फिर इसका मैं अपने आप कर दूँगा, ठीक है? करो जरा ट्राई। तो मेरे ख्याल से सभी ने अटेम्प्ट कर लिया होगा पहले वाला ना, कैसे करेंगे? पहले वाला इसका, ठीक है? तो इसका मैं डायरेक्शन मानूँगा, ये वाला डायरेक्शन हो गया मेरा नेगेटिव, फ्रंट में नेगेटिव, पीछे पॉजिटिव, ठीक है? देखो जरा, तो हम लगाएँगे mirror formula, one by U plus one by V one बोल दूँ इसको, is equal to one by F one, ठीक है? इसको भी चाहो तो you one बोल सकते हो, ये मिरर वन के लिए हमने लिख दिया, ठीक है? तो हमारा you one का वैल्यू यहाँ पर हो गया बच्चों, क्योंकि फ्रंट में है तो नेगेटिव, यानी कितना है चालीस, प्लस में one by V one, V one यानी कि तुम्हारा इमेज कहाँ पर बनेगा वो तो हमें निकालना है। फोकल लेंथ भी तुम्हारी होगी नेगेटिव, जो कि है माइनस का तीस सेंटीमीटर। तो यहाँ से हम क्या बोलेंगे बच्चों, one by V one is equal to आ गया है एक बाय चालीस माइनस में एक बाय तीस। तो यहाँ से we one का वैल्यू को तुम देख पाओ तो एलसीएम आ जाएगा एक सौ बीस और ऊपर बनेगा एलसीएम कितना आ जाएगा चालीस और तीस का आ जाएगा एक सौ बीस और ये वन बाई we one ही कर दूं और ऊपर बनेगा थ्री माइनस में फोर। तो we one का वैल्यू यहाँ से बच्चों आ जाएगा माइनस का 120 सेंटीमीटर, यानी जो पहले का जो इमेज है वो बनेगा 120 सेंटीमीटर पीछे, ठीक है। अब देखो ये वाली जो रेज है, सपोज करो तुम्हारी रेज यहां से ऐसे आ रही है, ठीक है, थोड़ा सा डायग्राम घुचमुच होगा लेकिन मैं इरेज कर दूंगा, ठीक है। 120 का मतलब क्या हुआ, 120 का मतलब हुआ कि तुम्हारी रेज ना टकरा करके, इसको हटा दूं मैं यहाँ इस वाली चीज को, थोड़ा सा एटलीस्ट कम तो कर दूं इसको, चलो खैर कोई दिक्कत नहीं है। तो टकरा करके जो रेज है ना वो ऐसे जा रही होंगी, टकरा करके यहां से ऐसे, और ये कहां जाकर के मिलेंगी, ये जाकर के मिलेंगे 120 पे, है ना, 120 पे यहां जाकर के मिलेंगे। तो ये जो रेज है जो इसके लिए जो रिफ्लेक्ट, इनको मैं इरेज कर दूंगा, टेंशन मत लेना, डायग्राम साफ कर दूंगा। ये जो रेज हैं ये जो इसके लिए थोड़ा और आगे कर देते हैं, अपने दिक्कत क्या ऐसे करके मिलेंगे, ठीक है। ये जो रेज इस मिरर से आ रही है इसके लिए रिफ्लेक्टेड रे है जो कि 120 से मिलने वाली थी, लेकिन इसके लिए क्या हो गई, इंसिडेंट रे। तो इसके लिए ये जो इमेज बनेगा कहां पर भी बनेगा ये, यहाँ पर, तो यहाँ पे 120 है, अच्छा सॉरी यहाँ पे नहीं मिलेंगे, यहाँ पे मिलेंगे, मैं थोड़ा गलत मान दिया क्योंकि इनके बीच का डिस्टेंस डेढ़ सौ है, है ना, तो थोड़ा सा ठीक कर दूं इसको मैं। तो लेट से तुम्हारी रेज यहाँ से आ रही है और ये यहाँ पर मिलेंगे ऐसे करके, हम्म, थोड़ा पहले मिला देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे मिलेंगे। ये बीच में ये वाला तंग कर रहा है मेरे को, ब्लॉक कर रहा है इसका, है ना, यहाँ पे इसको छोड़ देता हूँ मैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर हमारी मिलेगी। तो जो इसके लिए जो ये जो रिफ्लेक्टेड रेज होगी इसके लिए क्या होगी, इंसिडेंट रेज होगी। तो ये जो वी जो है जो कि 120 पर है वो इसके लिए तो इमेज हो गया, लेकिन इसके लिए क्या हो गया, ऑब्जेक्ट। तो अगर ये 120 पे बनाएगा इमेज तो इसके लिए ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस कितना हो गया, 30 सेंटीमीटर हो गया, क्योंकि टोटल डिस्टेंस कितना है दोनों मिरर के बीच में डेढ़ सौ का है, ठीक है। समझ में आई ये बात। तो पहले का जो इमेज है वो दूसरे के लिए ऑब्जेक्ट का काम यहाँ पर करेगा, ठीक है। तो इसको देखो जरा कैसे करेंगे यहाँ पे। तो पहले तो इसके बारे में सब कुछ निकाल लेते हैं इस इमेज के बारे में, फिर आगे काम करेंगे। इसको मैं ऊपर ले जाऊँ, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं निकाल लेता हूँ एम वन का वैल्यू। एम वन का वैल्यू हमारा कितना आ जाएगा बच्चों, एम वन का वैल्यू आ जाएगा माइनस का we by you, तो आ जाएगा माइनस माइनस माइनस, और ये दोनों 120, 120, 120 ही माइनस का और 40 ही माइनस का था, तो ये 120 बाई 40 कितना हो जाएगा, तीन आ जाएगा। तो एम वन का वैल्यू यहाँ पर आ गया तीन।
ठीक है, ये हमने अपनी पॉकेट में रख लिया। और m1 जो है वो नेगेटिव है, ये भी हम जानते हैं, ठीक है? तो माइनस का तीन आएगा, ठीक है? माइनस का तीन आ गया, ये हमने इसको अपने पॉकेट में रख लिया, ठीक है? अब देखो जरा आगे, अब हम काम करेंगे मिरर टू के लिए, मिरर टू के लिए। तो हम काम करेंगे मिरर टू के लिए। इसलिए क्या लिखेंगे? वही वाला formula, one by U two plus one by V two is equal to one by F two. तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे बच्चों कि you to का वैल्यू आ गया। अब इसका मैं अलग से बनाऊँगा, सामने वाला देखो यहाँ पे मैंने पहले उसका भी बनाया था, सॉरी, सामने वाला नेगेटिव पीछे वाला पॉजिटिव, सामने वाला नेगेटिव पीछे वाला पॉजिटिव, ठीक है, इसका अलग से बनाया मैंने। तो अब ये इसका भी जो इमेज है वो यहाँ से 120 पे है, तो इससे कितने पे हो जाएगा, 30 पे हो जाएगा, लेकिन 30 क्या सामने, सामने तो नेगेटिव, तो माइनस का एक बाई तीस प्लस में one by V two is equal to one by F two, तो एफ टू का वैल्यू हो गया, वो भी सामने है, तो माइनस का एक बटा साठ, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, वन बाई we to आ जाएगा माइनस का एक बटा साठ प्लस में एक बटा तीस, तो वन बाई we to यहाँ से आ गया साठ माइनस में एक प्लस में दो, तो we to का वैल्यू आ गया माइनस का साठ, ठीक है। ये मैंने थोड़ा गड़बड़ कर दिया जहाँ तक मुझे मालूम है, क्या मैंने गड़बड़ कर दिया वो मैं देख लेता हूँ। माइनस का तीस माइनस का साठ माइनस का तीस प्लस का एक सौ तीस, तो यहाँ पर माइनस का वन प्लस का टू तो प्लस का साठ आएगा ये, ठीक है। तो प्लस साठ मतलब इसके बिहाइंड बनेगा। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, फाइनल आंसर क्या हो जाएगा मेरा बच्चों, देखो आंसर मैं लिख रहा हूँ तुम्हारे सामने, जो इमेज हमारा बनेगा वो बनेगा साठ सेंटीमीटर बिहाइंड एम टू। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर तो पहले मैं एम टू निकालूं, एम टू का वैल्यू कितना होगा देखो जरा, एम टू का वैल्यू हो जाएगा माइनस का we by you, we का वैल्यू है प्लस का साठ, यू का वैल्यू था माइनस का तीस, तो एम टू का वैल्यू यहां से आ गया टू, वो भी प्लस का, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे, जो फाइनल इमेज है, फाइनल इमेज जिसको मैं सेकंड इमेज बात कर रहा हूं, वो M2 से 60 सेंटीमीटर पीछे बनेगा, 60 सेंटीमीटर पीछे बनेगा, ठीक है, M2 से 60 सेंटीमीटर पीछे बनेगा। उसका मैग्निफिकेशन कितना होगा देखते हैं जरा। तो M1 होता है मेरा, M1 होता है H Y by H O, तो ये M1 हो गया। M2 मेरा कितना होता है, H2 by H one, ठीक है। जो इसका इमेज है वो इसके लिए ऑब्जेक्ट काम करेगा। तो यहाँ पे अगर मैंने एच आई लिखा है तो अगले वाला वो क्या होगा उसका, है ना, ये समझ रहे हो ना, पहले वाले का जो इमेज है दूसरे वाले के लिए ऑब्जेक्ट काम करेगा। तो मैग्निफिकेशन हम क्या लिखते हैं, हाइट ऑफ इमेज अपॉन में हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, तो हाइट ऑफ इमेज अपॉन में हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। इसका जो इमेज आया वो इसके लिए बन गया ऑब्जेक्ट। तो M2 में क्या लिखेंगे, हाइट एच टू अपॉन में एच वन, क्योंकि जो इसका जो इमेज का हाइट था वो एच वन था। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई कर, कर दें इसको, तो एम वन इंटू में एम टू, तो हम पाएंगे ये बन जाएगा H one by H naught into में H two by H naught तो sorry by H two H naught नहीं एच वन आएगा। एच वन से एच वन कट जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे जो एम नेट आ गया एम नेट को हम लिख सकते हैं यहाँ पर एम वन इंटू में एम टू ठीक है? ये हमारा एम नेट बनेगा। आ, इसको तुम ऐसे भी बोल सकते हो कि इसको थोड़ा सा एक सेकंड रुकना जरा। ये स्टेप मुझे पहले नहीं लिखना चाहिए स्टेप को मुझे बाद में लिखना चाहिए ठीक है? तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर जो मेरा फाइनल जो नेट जो मैग्निफिकेशन आएगा है ना इस, इसको मुझे बाद में लिखना चाहिए। एक सेकंड रुको जरा। जो मेरा एम नेट आएगा वो मेरा आएगा हाइट जो सेकंड है अपॉन में एच ओ है ना? जो फाइनल इमेज बना है अपॉन में जो इनिशियल ऑब्जेक्ट था ये मेरा एम नेट हो गया। अब मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि एम नेट जो है उसको मैं क्या लिख सकता हूँ बच्चों? नहीं ये भी नहीं। तो एम नेट को मैं लिख सकता हूँ एम वन इंटू में एम टू अगर अगर तीन रिफ्लेक्शन होते तो एम वन इंटू में एम टू इंटू में एम थ्री इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो H I H I cut जाएगा H two by H naught बनेगा, जो कि नेट मैग्निफिकेशन है। तो यानी हमने यहाँ पे एक नया फॉर्मूला ड्राइव कर लिया, अगर मल्टीपल रिफ्लेक्शन हो तो जो मैग्निफिकेशन है वो वैसे निकाल सकते हैं। M one M two M three M four करके ऐसे आगे तक हमारा चलता चला जाएगा। तो ये काम हम कब कर सकते हैं? मल्टीपल रिफ्लेक्शंस जब हो, एक से अधिक जब रिफ्लेक्शंस हो रहे हैं, मल्टीपल रिफ्लेक्शंस, ठीक है। तो यहाँ पे हम फॉर्मूले बना रहे हैं कहीं पर ऐसा क्यों हुआ कि इमेज का रिफ्लेक्शन तो उससे 270 सेंटीमीटर दूर है, मतलब उसके लिए टू एफ या इन्फिनिटी वाला केस बनेगा, तो वर्चुअल क्यों बना? नहीं, आ, तुम फोकस कहाँ पे चले गए हो भाई? यहाँ जो पहला इमेज है वो यहाँ से बना 120 पे, तो टोटल डिस्टेंस कितना है दोनों बीच में? 150 सेंटीमीटर, तो इसके 30 सेंटीमीटर बना, तो फोकस पे कहाँ बना है? फोकस 60 है इसका और बना 30 पे है ना, इससे 30 के डिस्टेंस पे है और फोकस कितना है 60, तो यानी फोकस और पोल के बीच में है, तो फोकस और पोल के बीच में तो इमेज क्या बनता है? वर्चुअल बनता है, है ना, तो वर्चुअली तो बन रहा है। तुम फोकस में कहाँ घूम रहे हो मृदुल? कौन किसके फोकस में बना के घूम रहे हो? हाँ अच्छा, हाँ ठीक है, चलो समझ में आ गया, बढ़िया बात है। तो ये हमारा एक नया फॉर्मूला आ गया बच्चों कि अगर मल्टीपल रिफ्लेक्शंस हो तो हम ऐसे निकाल सकते हैं नेट मैग्निफिकेशन। तो यहाँ पे हम अगर बात करेंगे तो एम नेट जो है वो हमारा आ जाएगा एम वन इंटू में एम टू, तो ये हमारा हो जाएगा एम वन था मेरे ख्याल से माइनस का तीन और एम टू था प्लस का दो, तो माइनस का तीन इंटू में दो यानी कि आ गया माइनस का छह। और अगर हमें हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट निकालना है तो H two by H naught करेंगे तो एच टू हो जाएगा माइनस का छह इंटू में ऑब्जेक्ट कितना था दो मिलीमीटर का, तो एच टू का वैल्यू आ जाएगा माइनस का बारह मिलीमीटर। तो ये हमारा आंसर आ गया। अगर मैं पूरा बोलूं बच्चों, क्या मैं पूरा बोल सकता हूं? पूरा मैं ये बोलूंगा कि second image M2 से 60 सेंटीमीटर पीछे बनेगा। सेकंड इमेज M2 से 60 सेंटीमीटर पीछे बनेगा, उसका साइज 12 मिलीमीटर होगा, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनेगा क्योंकि नेगेटिव है, और साथ में उसका जो नेचर है वो वर्चुअल होगा क्योंकि वो बिहाइंड द मिरर बना। उसका नेचर क्या होगा? वर्चुअल, क्योंकि वो बिहाइंड मिरर बना है। ठीक है, जो इमेज टू का जो एम टू का जो है ना मिरर टू का जो इमेज है वो उसके पीछे बन रहा है, तो ये वर्चुअल होगा। ठीक है, तो ये पूरी पूरी बात होगी बच्चों, बड़ा सिंपल सा कहानी है। पहले से करो, फिर जो पहले का इमेज आया है वो दूसरे के लिए ऑब्जेक्ट बन गया, फिर दोबारा लगा दो, बात खत्म, एज सिंपल एज that. एक आधा सवाल दूं, प्रैक्टिस करना जरा, देखो जरा अगला सवाल देता हूं, प्रैक्टिस करना उसको। अगला सवाल तुम्हारी आंखों के सामने ये रहा। अरे यार, हम्म, ठीक है, तो अगला क्वेश्चन तुम्हारे सामने ये रहा बच्चों, इसको ट्राई करो जरा। आ, ला, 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 ला। लो मैं ये सवाल ले लेता हूं। ये मेरा एक मिरर है और ये मेरा दूसरा मिरर है। इसको एम वन मान लेना, पहला रिफ्लेक्शन यहां से, इसको मान लेना एम टू। और ऑब्जेक्ट मैंने इसका फोकल लेंथ है 20 सेंटीमीटर और इसका फोकल लेंथ है 30 सेंटीमीटर, और ऑब्जेक्ट मैंने रखा है यहां से 30 सेंटीमीटर पर, और ये जो डिस्टेंस है ये है 100 सेंटीमीटर। ठीक है, ट्राई करो, एम टू के इमेज के बारे में सब कुछ निकालो। मेरे ख्याल से हम तैयार हैं बच्चों, सभी ने ट्राई किया होगा, आंसर मैं जानता हूं तुम बहुत पास पहुंचे भी होगे। ठीक है, छोटे मोटा वो होगा, देख लेते हैं। चाहो तो अगर तुम हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट लेना है तो वो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट ले भी सकते हो। हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, uh, लेट से मैंने 1 मिलीमीटर ही ले लिया। ठीक है, ठीक है, अब देखो जरा, तो सॉल्यूशन में बच्चों यहाँ पे बात करेंगे। सॉल्यूशन में हम क्या बात करेंगे, आ, पहले एम वन के लिए काम करें, एम वन के लिए काम करते हैं। माइनस का वन बाई यू, ऐसे में साइन कन्वेंशन क्या लें, बताया तो मैंने साइन कन्वेंशन, साइन कन्वेंशन दोनों मिरर के लिए अलग-अलग लो। हालांकि चाहो तो साइन कन्वेंशन तुम्हारी मर्जी है, कुछ भी ले सकते हो, लेकिन मैं जो प्रेफर करता हूं वो प्रेफर करता हूं दोनों मिरर के लिए अलग-अलग। तो जब इस ये ऑब्जेक्ट है तो इसके लिए ये नेगेटिव, और ये वाला पॉजिटिव। जब इसके लिए काम करेंगे तो ये वाला नेगेटिव और ये वाला पॉजिटिव, बस सिंपल बात खत्म हुई। साइन कन्वेंशन का अपने दिमाग में कभी भी हल्ला नहीं बनाना है। बच्चे जो है मैंने देखा साइन कन्वेंशन का हल्ला बना देते हैं, अपने दिमाग में फिर फंस जाते हैं। सिंपल रखना साइन कन्वेंशन को, अपनी इच्छा है। फ्रंट में नेगेटिव, क्योंकि दो दो हो रहे हैं तो लोग ये सोचते हैं कि सर एक ही यूज करेंगे अलग अलग, अलग अलग कर सकते हो। फिर जब इससे जो आंसर बोलो, सपोज करो इससे आंसर आया तुम्हारा डेढ़ सौ पॉजिटिव, तो मतलब इसका पॉजिटिव कहाँ है, पीछे, तो पीछे बनेगा। सपोज करो इससे आंसर आया तुम्हारा डेढ़ सौ नेगेटिव, तो इसका नेगेटिव कहाँ है, इधर है, तो इधर बनेगा इमेज, ठीक है। तो जो इमेज बताना है वो तुम्हें, जैसे पिछले में हमने क्या किया, हाँ हमारा है प्लस का साठ, तो हमने इस मिरर का इमेज था ना वो, तो प्लस साठ मतलब इसके पीछे बनेगा साठ, इधर इसके पीछे तो नहीं बोला हमने, तो जिसका इमेज हो उसी से मिरर से तुम्हें बताना, जिसका ऑब्जेक्ट हो उसी मिरर से बताना। जैसे अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ, ये जो पहला जो ऑब्जेक्ट है ये 30 सेंटीमीटर पर है, ये किसके लिए ऑब्जेक्ट है, इसके लिए, क्योंकि मैंने पहला रिफ्लेक्शन यहाँ से लिया। भाई मैं रिफ्लेक्शन यहाँ से भी ले सकता हूँ, लेकिन मैंने बताया तुम्हें आगे यहाँ पे हमने एक शेड लगा रखी है कि रेज डायरेक्ट यहाँ से यहाँ नहीं जा रही, यहाँ से होकर के जाएंगे, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, अब हम यहाँ पर बोलेंगे हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ पर है तो रेज ऐसे जाएंगी, कट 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 ऐसे जाएंगे, ठीक है, पहला रिफ्लेक्शन यहाँ से। तो अब ऑब्जेक्ट 30 सेंटीमीटर पर है, तो इसका, इसका जो कन्वेंशन है वो क्या है, सामने नेगेटिव, हम क्या लिखेंगे, एक माइनस का तीस प्लस में वन बाई we one, और एफ बी सी का, तो इसका फोकस सामने होगा तो वो भी नेगेटिव, कितना हो गया, माइनस का बीस। तो यहां से अगर हम we one देखेंगे तो ये बनेगा वन बाय थर्टी, पॉजिटिव हो जाएगा, माइनस का वन बाय ट्वेंटी, एलसीएम आएगा साठ और वो दोबारा से माइनस का साठ बन जाएगा, ठीक है। तो माइनस का साठ सेंटीमीटर जो है वो यहाँ पर हमारा we one का वैल्यू निकल करके आ गया। हमने निकाल लिया एम वन भी, एम वन का वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस का साठ बाय तीस, यानी एम वन का वैल्यू हम जान चुके हैं कि एम वन का वैल्यू होगा माइनस का दो। दोनों नेगेटिव नेगेटिव, तुम चाहो तो नेगेटिव नेगेटिव लिख लेना, ठीक है, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव बन जाएंगे, ठीक है, काट करके, ठीक है। तो ठीक है, है नेगेटिव नेगेटिव लेकिन कट करके पॉजिटिव पॉजिटिव बन जाएंगे, ठीक है। तो एम वन का वैल्यू आ गया माइनस का टू। अब हम क्या करेंगे, हमने मालूम पड़-, मालूम पड़ गया कि ऑब्जेक्ट जो है वो साठ बन रहा है सामने, तो ये हो गया पहले वाले का इमेज I one. अब I one जो है वो दूसरे के लिए क्या करेगा, ऑब्जेक्ट का काम करेगा, तो ऑब्जेक्ट का काम करेगा तो यहाँ पे बोलेंगे ये हो गया चालीस पे, ठीक है, हो गया ना। अब इस, इस मिरर का कन्वेंशन यूज करेंगे, भाई चालीस सामने है कि पीछे, सामने है तो नेगेटिव, तो एम टू के लिए काम करेंगे, तो एक बाय माइनस का चालीस, इसका जो इमेज उसको बोल दिया we to. अब आ गया एक बाय एफ, एफ का वैल्यू कितना है, इसका फोकस तो पीछे होता है ना, तो पीछे क्या है पॉजिटिव, तो एक बाय तीस, तो यहां से आ गया हमारा वन बाई we to, तो एलसीएम आ गया चालीस और तीस एक सौ बीस, और दोनों प्लस प्लस के हैं तो चार और तीन सात, तो we to का वैल्यू आ गया यहाँ पर प्लस का एक सौ बीस बाय सात, प्लस का मतलब पीछे, तो वर्चुअल इमेज बनेगा, बनता ही है इसका हमेशा। ये जो मिरर है कॉन्वेक्स मिरर है, ये रियल ऑब्जेक्ट के लिए हमेशा वर्चुअल इमेज बनाता है। तो यहाँ पे हमने कैलकुलेट कर लिया एम टू, एम टू हमारा आ गया माइनस का एक सौ बीस बाई सात तो प्लस का था, और यू था नेगेटिव का जो कि था माइनस का चालीस।
तो M2 का वैल्यू यहाँ से आ गया तीन बाय सात। हाँ ये डिमिनिश बनाता है तो अच्छी बात है। यहाँ पे हमने क्या किया, एम नेट निकाल लिया। एम नेट जो है वो मेरा क्या होगा, एम वन एम टू में एम टू, तो एम वन का वैल्यू कितना है माइनस का दो, एम टू का वैल्यू कितना है तीन बाय सात, तो कितना आ गया माइनस का छह बाय सात आ गया। ये मेरा क्या आ गया, एम नेट आ गया। तो अब मैं यहाँ पे चाहूँ तो बोल सकता हूँ हाइट ऑफ इमेज जो फाइनल आएगा अपॉन में height of object is equal to M net. तो इसका वैल्यू था वन मिलीमीटर, तो एच टू का वैल्यू मेरा कितना आ गया बच्चों, माइनस का छह बाय सात मिलीमीटर आ गया। ठीक है, क्योंकि एच, एच नोट कितना दे रखा है हमें, एच नोट हमें दे रखा है वन मिलीमीटर। ठीक है, इसको हम यहाँ पे पुट कर देंगे। तो आंसर क्या आया बच्चों फाइनल, कि इमेज जो सेकंड इमेज है वो मिरर टू से, देखो प्लस में है ना, तो इस मिरर का कन्वेंशन क्या बोलता है प्लस यानी पीछे, तो मिरर टू से 120 बाई सात पीछे बनेगा, उसका साइज होगा माइनस का छह बाई सात यानी प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनेगा, और वो वर्चुअल इमेज होगा क्योंकि वो मिरर के पीछे बन रहा है। ठीक है, ये वाली बात समझ में आ गई सभी को। ठीक है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है किसी तरह का, डाउट है तो पूछ सकते हो बच्चों, अगर कोई डाउट नहीं है तो हम आगे बढ़े, आगे बढ़े। चलो एक बात इसमें जरूर ध्यान रखना, कभी भी फाइनल इमेज का नेचर एम नेट के साइन से नहीं निकालना। ये मैं एक क्रिटिकल बात तुम्हें यहां पर एक्सप्लेन कर देता हूं। क्या बात है बच्चों कि एम नेट का साइन, सॉरी क्वेश्चन नहीं है ये नोट है इंपॉर्टेंट। तो नोट क्या है कि फाइनल इमेज का नेचर आ, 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 मैं थोड़ा सा दिमाग हिल गया था। फाइनल इमेज का नेचर एम नेट के साइन से नहीं निकालना। अब ये क्या आपने बोला सर, इसका मतलब समझाओ। मतलब देखो इसमें एम नेट कितना आया मेरा, जैसे पिछले क्वेश्चन में अगर मैं बात करूं प्रीवियस क्वेश्चन, तो प्रीवियस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो हम ये कह सकते हैं कि एम नेट का वैल्यू था माइनस का छह बाय सात, ये वैल्यू था जहां तक मुझे याद आ रहा है। हाँ, अब एम नेट का साइन क्या है, नेगेटिव। तो नेगेटिव से तुम क्या बोलते हो कि रियल रियल या वर्चुअल वर्चुअल पेयर होगा, यही बोलते हो तुम। अब ऑब्जेक्ट तो तुम्हारा रियल था इनिशियली, है ना, इनिशियली तुम्हारा ऑब्जेक्ट क्या था, यहाँ था तो रियल था तो फाइनल इमेज भी हो गया रियल, ये गलत हो गया। तो यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं, अगर हम यहाँ पर ये बोलेंगे कि ऑब्जेक्ट तो था रियल, इसका मतलब इमेज भी हो गया रियल, ये गलत है, ये पूरी की पूरी बात गलत है। कभी भी अब, अब ये काम हम कर सकते हैं अगर m जो है वो सिंगल मिरर का हो, एम नेट के साथ ये वाला काम नहीं करेंगे। तो एम नेट में फाइनल इमेज का नेचर कैसे निकालेंगे, सिंपली लास्ट वाले, या तो लास्ट वाले मैग्निफिकेशन से निकाल दो, या देख लो आखिरी वाले मिरर के पीछे बना है कि नहीं बना। तो ये जो कंसेप्ट है ये रॉन्ग है, ठीक है। तो this is wrong. Final image का नेचर एम नेट के साइन से नहीं निकालना। तो क्या कर सकते हैं, एम टू के साइन से निकालो, एम टू के साइन से निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो एम टू मेरा क्या था बच्चों, पॉजिटिव। पॉजिटिव का मतलब रियल वर्चुअल का पेयर। अब क्योंकि ऑब्जेक्ट जो है, अब ऑब्जेक्ट भी किसका, एम टू का ऑब्जेक्ट, तो एम टू का ऑब्जेक्ट कौन था, एम टू का ऑब्जेक्ट ये नहीं था, एम टू का ऑब्जेक्ट था, अगर मैं तुम्हें दिखाऊं तो एम टू का ऑब्जेक्ट था ये I one, I one front में था ना, तो इसलिए रियल था, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे, रियल वर्चुअल पेयर। तो जो एम टू का या ओ टू जो मैं बोलूंगा, ओ टू जिसको हम ब्रैकेट में I one भी बोल सकते हैं, क्योंकि सेकंड के लिए ऑब्जेक्ट वही है जो पहले का इमेज है, वो रियल था। तो यहां पर हम बोल सकते हैं कि इमेज जो है आई टू वो क्या होगा हमारा, वर्चुअल होगा। या मैं सीधा बोल सकता हूं कि फाइनल इमेज कहां बना, मिरर के सामने या पीछे, पीछे, तो वर्चुअल होगा, ठीक है। और मैं ऐसे भी बोल सकता हूं, और मैं क्या बोल सकता हूं, और, और मैं क्या बोल सकता हूं कि फाइनल इमेज मिरर के पीछे बना तो वर्चुअल हो गया। अच्छा, मिरर के, इस मिरर के पीछे बन गया तो वर्चुअल नहीं बोलेंगे। कहीं फाइनल इमेज सपोज करो यहां बन रहा होता तो ऐसे नहीं बोलना इस मिरर, इस मिरर के सामने ना, जिस मिरर से रिफ्लेक्शन हो रहा है, ठीक है, ये वाली बात तुम्हें कब बोलनी है, तो फाइनल इमेज मिरर, कौन सा मिरर, फाइनल इमेज बनाने वाला मिरर, उसके सामने या पीछे देखना है, फाइनल इमेज बनाने वाला मिरर, ऐसे एम वन के पीछे नहीं देखना, यानी कि इस केस में कौन हो गया, एम टू हो गया इस पर्टिकुलर केस में, ठीक है। तो अगर एम वन के पीछे बन गया तो उसको वर्चुअल नहीं बोलेंगे, ठीक है, वो एम टू के सामने है, यानी कि यहां कहीं भी है इस पूरे रीजन में, कहीं भी पीछे से इसके पीछे हो तो वो रियल इमेज है, अगर यहां इसके पीछे है तो वर्चुअल है, ठीक है। तो जिस इमेज, जो इमेज रिफ्लेक्शन कर रहा है उस इमेज, उस मिरर से ही हम ये वाली बात करते हैं। तो मैं क्या सारी सारी बात क्लियर है, कितना आसान है ये। पहले मिरर से लिया रिफ्लेक्शन, सब कुछ निकाल लिया, दूसरे से लिया, सब कुछ निकाल लिया। एम नेट की बात करनी है, एम वन एम टू को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। फाइनल इमेज का साइज निकालना है, M net is equal to H naught upon में एच ओ कर सकते हैं। बीच वाली का निकालना है, M one is equal to H one upon में एच ओ कर दो, ठीक है। और अगर फाइनल इमेज का नेचर बताना है तो सिर्फ और सिर्फ फाइनल ही उसको तुम कंसीडर करोगे एम को, या फाइनल रिफ्लेक्शन को कंसीडर करोगे, कभी भी एम नेट के साइन से फाइनल इमेज का नेचर नहीं बताओगे। ये वाली बात तुम्हें ध्यान रखनी है। किसी भी बच्चे को कुछ भी डाउट हो पूछ सकते हो। तो नोट क्या था, फाइनल इमेज का नेचर एम नेट के साइन से नहीं निकालना है, ये वाली बात तुम्हें ख्याल रखनी है, ठीक है। ये बहुत गंदा बन गया, इसको मैं हटा देता हूँ, ठीक है। तुम चाहो तो इसको मैं बॉक्स में बंद कर सकता हूँ, अगर तुम्हें अच्छा लगता हो बॉक्स में बंद करना तो। चाहो तो इसको मैं कैसे निकालना है वो एक बार और बता दो। जैसे पहले निकालते हैं, पहले कैसे निकालते थे इस मिरर का फाइनल, दो तरीके से निकालते थे। एक निकालते थे एम के साइन से, एक निकालते थे कि इमेज पीछे बना तो वर्चुअल, आगे बना तो रियल। तो M2, लेकिन किस कौन से मिरर के पीछे आगे देखना है, जो, जो इमेज बना रहा है। सर इमेज तो दोनों बना रहे हैं, अरे फाइनल इमेज दोनों नहीं बना रहे ना, फाइनल इमेज तो फाइनल M2 mirror बना रहा है। तो M2 का जो इमेज है वो कहां बना, 120 बाई सात पे, कहां पॉजिटिव, पॉजिटिव मतलब पीछे, पीछे मतलब वर्चुअल। या M2 का साइन देख लो, M2 का साइन क्या है, प्लस का थ्री बाई सेवन, यानी कि पॉजिटिव। और अगर M का साइन पॉजिटिव होता है तो रियल वर्चुअल पेयर होता है। अब इसका ऑब्जेक्ट देख लो, इसका ऑब्जेक्ट था ये जो कि सामने था तो रियल था, तो इमेज क्या होगा, वर्चुअल होगा। ये दो तरीके हैं, ठीक है, दोनों तरीके समझ में आ गए तुम्हें भाई। इन्हीं दो तरीकों से निकालते हैं हमेशा इमेज का नेचर। एक तो एम के साइन से निकाल लेते हैं अगर हमें ऑब्जेक्ट का नेचर मालूम हो, या फिर हम देखते हैं मिरर के सामने बना कि मिरर के पीछे बना, पीछे बना तो वर्चुअल, आगे बना तो रियल, बात खत्म। समझ में आ गई? किसी को डाउट कोई पूछ सकते हो, डाउट हो तो। आगे बढ़ जाएं, एक सवाल और करा दूं इस पे, चलो एक सवाल और देख लो, आखिरी सवाल आज का। हे ईश्वर, हे ईश्वर या अल्लाह, ये पुकार सुन ले। आखिरी क्वेश्चन है बच्चों से, करो जरा। ये है फोकल लेंथ, इसका फोकल लेंथ है 16 सेंटीमीटर। यहां पे एक प्लेन मिरर है और इन दोनों के बीच का गैप है 50 सेंटीमीटर। तो क्वेश्चन क्या पूछा है कि ऑब्जेक्ट को आ, कंकेव मिरर से कितना दूर रखें कि दोनों का इमेज कोइंसाइड करे। ठीक है, अब ये क्वेश्चन अलग है, देखना जरा बच्चों, तुमने ऑब्जेक्ट को रखा यहाँ पर, तो ये रेज यहाँ पर भी जा रही है और ये रेज यहाँ पर भी जा रही है। इसने ऐसा नहीं बोला कि पहला रिफ्लेक्शन यहाँ से लेना है, तो ये रेज यहाँ से जा रही है तो इसका एक इमेज बनेगा, ये रेज यहाँ पे जा रही है तो इसका भी एक इमेज बनेगा, दोनों का इमेज जो है वो कोइंसाइड करेगा। इसके लिए इसको तुम्हें कितने डिस्टेंस पे रखना है ये सवाल है, इसको ट्राई करो। क्वेश्चन सभी को समझ में आ गया। अब इस बार मैंने ये नहीं बोला कि पहला रिफ्लेक्शन यहाँ से इसका जो इमेज है इसके लिए ऑब्जेक्ट काम करे, नहीं, ये ऑब्जेक्ट दोनों के लिए ऑब्जेक्ट है, इसके लिए भी इसके लिए भी, दोनों का जो पहला पहला इमेज है, है ना, दोनों का जो पहला पहला इमेज है वो कोइंसाइड कर रहा है, तो ऑब्जेक्ट को तुम्हें कितने डिस्टेंस पे रखना है, ठीक है। ऑब्जेक्ट है कनकेव में से कितना दूर रखें कि दोनों का फर्स्ट इमेज, तुम चाहो तो फर्स्ट बोल सकता हूं, दोनों का फर्स्ट इमेज कोइंसाइड करे, ठीक है। ट्राई करो जरा इसको। चलो अभी समय नहीं है बच्चों अपने पास, सिर्फ एक मिनट सत्ताईस सेकंड रह गए, तो मैं इसको कर ही देता हूं, ठीक है। तो मैंने मान लिया, लेट से मैंने ऑब्जेक्ट जो है वो यहां पर रख दिया, यहां से मैंने मान लिया एक्स पर, तो प्लेन मिरर का तुम जानते हो, ठीक है, कभी नहीं करेगा, नहीं करेगा, देखो जरा। तो अगर तुमने इसको एक्स पे रख दिया तो प्लेन मिरर का इमेज कितने बन जाएगा, प्लेन मिरर का तो इमेज इतने बन जाएगा, एक्स पे पीछे बन जाएगा। अब इसको भी अपना इमेज कहां बनाना है, वहीं पे बनाना है। सॉरी, मैं कह रहा था कि टाइम अपने पास कम रह गया है, तो इसको मैं जल्दी जल्दी सोल्व कर देता हूं, टाइम बहुत कम है, एक मिनट रह गया, एक मिनट से कम रह गया। अगर डिस्कनेक्ट हो तो क्लास आज की यहीं पे खत्म हो जाएगी, इस क्लास, इस क्वेश्चन को हम कंटिन्यू कर लेंगे, ठीक है। अगर आ जाए तो बात अच्छी है, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट यहां पर है हमारा, तो प्लेन जो मिरर है वो तो इमेज उतने ही डिस्टेंस से पीछे बना देगा, तो अगर एक्स पे रखा तो एक्स पे बना देगा। तो अब इस पे जिम्मेवारी है कनकेव मिरर को इस ऑब्जेक्ट के लिए इमेज कहां बनाना पड़ेगा, यहां बनाना पड़ेगा। तो जो डिस्टेंस है ऑब्जेक्ट का कितना हो जाएगा, पचास माइनस एक्स, तो यू का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, पचास माइनस में एक्स। इमेज कितने पे आना चाहिए, पचास प्लस एक्स पे। बस बात बन गई। अब देखो जरा, तो one by U plus one by V is equal to one by F. तो यू सामने है, वी भी सामने, एफ भी सामने, तीनों नेगेटिव, तीनों पॉजिटिव लिख सकते हो। खैर, तो एक अपॉन में यू का वैल्यू लिख दिया हूं मैं, पचास माइनस एक्स तो उसकी वैल्यू है, और आगे लगा दिया नेगेटिव साइन। इमेज कहां पे बनेगा, पचास प्लस एक्स, और आगे लगा दिया नेगेटिव साइन, और ये हो गया वन अपॉन में एफ कितना है, माइनस का सोलह, तीनों नेगेटिव है।